हेलो डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम Child Development and Pedagogy के बारे में जानकारी लेंगे। Child Development and Pedagogy के जो पहला लेसन है इसको समझने की कोशिश करेंगे। मैं अपने चैनल पर ये नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ जिसका मकसद ये है कि हम लोग टीईटी की तैयारी कर सकें और आप लोगों को जितना भी टीईटी का syllabus है तो वो आसानी से आसान ज़बान में आप लोगों को समझा सकूँ। तो इस सीरीज़ में मैं कोशिश करूँगा कि जितना भी syllabus है टीईटी का तो उन सबको हम इस सीरीज़ में कवर करने की कोशिश करें। तो टीईटी का जो syllabus है तो उसमें जो सबसे पहला पॉइंट है वो है Child Development and Pedagogy. तो ये एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है। तो इसका जो पहला पॉइंट है, पॉइंट ए है Child Development, और इसका जो सब टॉपिक है वो है concept of development and its relationship with learning. के development क्या होता है इसके कॉन्सेप्ट को समझना और उसका लर्निंग के साथ क्या रिलेशन है, उसका लर्निंग से क्या ताल्लुक है, इसको समझना। तो development एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो इसीलिए इस वीडियो में या इस वीडियो सीरीज़ में हम उसके जो अलग-अलग पॉइंट्स हैं तो उसको डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो आज की जो वीडियो है तो इसमें हम development का एक इंट्रोडक्शन देखेंगे कि development एक्चुअल में होता क्या है और development का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट growth को समझने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को कवर करने वाले हैं तो वो पहले पेपर और दूसरा पेपर यानी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों ही पेपर का हिस्सा है। तो अगर आप पहले पेपर की तैयारी कर रहे हैं या दूसरे पेपर की तैयारी कर रहे हैं, दोनों ही पेपर के लिए आज की जो वीडियो है तो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेंगी। इस वीडियो में जितनी भी मैं बातें बताऊंगा या जितनी भी चीज़ें आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा तो स्क्रीन पर वो चीज़ें अगरचे इंग्लिश में आएंगी, लेकिन इसको मैं उर्दू या हिंदी में आसान ज़बान में समझाने की कोशिश करूंगा। और इस वीडियो में जितनी बातें मैंने बताई है तो उसके जो नोट्स है तो मैं उर्दू ज़बान और इंग्लिश ज़बान दोनों ज़बानों में इसके नोट्स मैं अपने Telegram चैनल पर भी शेयर कर दूंगा। तो अगर आप लोग इस नोट्स को हासिल करना चाहते हैं तो मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक आपको पिन कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो हम ये चीज़ अच्छे से जानते हैं कि इंसान एक स्टैटिक एनिमल नहीं है, यानी इंसान एक ऐसी चीज़ नहीं है कि जो हमेशा एक जैसी रहेंगी, पैदाइश से लेके तो मरने तक के बिल्कुल जैसा है वैसा का वैसी रहेगा, बल्कि इंसान दूसरे जितनी भी जानदार है तो उनकी तरह उसके जो बॉडी है, उसका जो माइंड है तो वो चेंज होता रहता है, उसकी बॉडी इंक्रीज़ होती है, बढ़ती रहती है। और इसी तरह उसका जो माइंड होता है तो उसमें भी development आते रहते हैं, उसके अंदर भी चेंजेस आते रहते हैं। तो हमारा जो बॉडी का साइज़ है, हमारे बॉडी का जो सरापा है या जो उसका शेप है तो उसमें हमेशा चेंजेस होते रहते हैं। और ये जो चेंजेस है तो पर्सन टू पर्सन अलग-अलग होते रहते हैं, यानी ऐसा नहीं है कि हर इंसान में एक ही जैसी चेंजेस आएंगे, एक ही जैसी तब्दीली आएंगी, बल्कि जितने भी इंसान हैं तो उनमें चेंजेस अलग-अलग होते हैं। किसमें चेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं, किसी में बहुत कम होते हैं, या किसी में उसकी जो इंटेंसिटी है तो वो कम होती है।
तो जो चेंजेस है तो उस पर हमारे जो हेरिटेज है उसका भी असर होता है और हमारा जो माहौल है या जो हमारा एनवायरनमेंट है तो उसका भी असर होता है। जैसे अगर हम एक एग्जांपल लें तो किसी इंसान का अगर कलर जो है तो सांवला है तो उसका ये जो सांवला कलर है तो उसके हेरिटेज की वजह से, यानी उसके पेरेंट्स में से या उसके जो फोर फादर है उसमें से किसी का कलर सांवला होगा, जिसके वजह से उसका जो कलर है तो वो भी सांवला है, तो ये उसका हेरिटेज है। लेकिन माहौल का असर कैसे होता है, तो अगर वो इंसान ज़्यादा धूप में निकलेगा, ज़्यादा धूप में काम करता है तो हो सकता है कि इन्वायरमेंट की वजह से उसका जो कलर है तो वो थोड़ा डार्क हो जाए। लेकिन अगर वही इंसान जो सांवले कलर का है, अगर वो कम धूप में रहेगा, वो घर में ज़्यादा रहेगा, एसी में रहेगा, तो हो सकता है कि उसका जो कलर है तो ज़्यादा साफ़ होने लगेगा। तो हमारा जो बॉडी है, हमारी जो बॉडी में चेंजेस हैं तो वो हेरिटेज की वजह से भी होते हैं और उसके ऊपर इन्वायरमेंट का भी असर होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये जो चेंजेस है तो हर इंसान में अलग अलग होती है, तो बिल्कुल सब में यकसा तौर पे बिल्कुल अलग अलग ही होती है, बल्कि जो बुनियादी तौर पर जो चेंजेस होते हैं तो वो सब में एक जैसे होते हैं। यानी इंसान अगर पैदा होने के बाद में उसके अंदर हाइट बढ़ना है तो सभी इंसान में हाइट बढ़ेंगी, ये हो सकता है कि किसी की कम बढ़ेंगी, किसी की ज़्यादा बढ़ेंगी। पैदा होने के बाद में इंसान के जो दूध के दांत है वो गिरते हैं तो सभी इंसानों में गिरते हैं, लेकिन ये हो सकता है कि उसकी इंटेंसिटी किसी में कम होती है, किसी में ज़्यादा होती है। इसी तरह बड़े होने के बाद में इंसान के ऊपर जो अपनी प्यूबर्टी की जो साइंस है, अलामत है, यानी जवानी की जितनी भी अलामत होती है, साइंस होती है, तो उस पर आने लगती है। तो कुछ इंसान में ज़्यादा होती है, कुछ इंसान में कम होती है, लेकिन सब पर ही आती है। तो ठीक इसी तरह ये जो इंसान के जितने भी चेंजेस आते हैं तो वो पर्सन टू पर्सन अलग अलग होते हैं, लेकिन जो बुनियादी तौर पर हमारे अंदर चेंजेस आते हैं तो सब में एक जैसे ही होते हैं। तो एक बच्चे में जितनी भी development होते हैं, जितने भी उसमें ग्रोथ होता है, तो उसको एक टीचर के लिए और पेरेंट्स के लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है। और ज़रूरी क्यों होता है, तो पेरेंट्स और टीचर जब बच्चे के जो development है, उसके जो बॉडी में चेंजेस है, उसके जो माइंडसेट है, उसके जो माइंड में जो जितनी चेंजेस आ रहे हैं उसको समझेंगे, तो उसके ज़रिए वो समझेंगे कि उसकी बॉडी में कौन से चेंजेस आ रहे हैं। यानी अगर जो टीचर्स है, पेरेंट्स है, वो चाइल्ड ग्रोथ और development को समझ सकेंगे तो वही जानेंगे कि बच्चों के अंदर अभी जिस उम्र में जो बच्चा है तो उसकी बॉडी में या उसके माइंडसेट में कौन से चेंजेस आ रहे हैं और उन चेंजेस के वजह से उसके जहन पर, उसके माइंड पर कौन से इफ़ेक्ट आ रहे हैं, कौन से असरात आ रहे हैं, कौन से असर आ रहे हैं। जब पेरेंट्स और टीचर बच्चे को अच्छे से जानेंगे तो वो उनके लिए ज़रूरी होता है कि वो उनके बॉडी के और उनके माइंड के यानी उनके ग्रोथ और development को अच्छे से समझ सकें। और इसके ज़रिए टीचर और पेरेंट्स को इस, ये जानने में बहुत आसानी होगी कि बच्चे के जो बर्ताव है, बच्चे का जो बिहेवियर है तो उसमें क्या चेंजेस आ रहे हैं। बच्चे की बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं तो उसकी वजह से उसका जो असर है तो उसके माइंड पर पड़ेगा और उसी के वजह से उसके जो बर्ताव है, उसका जो बिहेवियर है तो वो भी चेंज होगा। तो बच्चे के बिहेवियर में आने वाले चेंजेस को समझने के लिए हमें चाइल्ड ग्रोथ और development जानना बहुत ही ज़रूरी है।
और Child Development और चाइल्ड ग्रोथ को जानने के ज़रिए जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि हमको ये समझ में आता है कि बच्चों से उनकी उम्र और उनके Development के मुताबिक किस चीज़ की उम्मीद करें, उनसे क्या एक्सपेक्टेशन करें। अगर टीचर और पेरेंट्स को ये मालूम हो कि वो बच्चा अभी किस उम्र में है और उसके हिसाब से उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, तो हम ये भी जान सकेंगे कि फिर बच्चों से किस चीज़ की एक्सपेक्टेशन करें, उसकी उम्र के लिहाज से उससे किस चीज़ की उम्मीद लगाएं। और अगर टीचर और पेरेंट्स को ये नहीं मालूम हुआ तो वो उससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें कर लेंगे। अगर हम बच्चे से उसकी जितनी भी कैपेबिलिटीज़ है, इसकी जितनी एबिलिटीज़ है, उससे ज़्यादा उम्मीदें करेंगे, उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करेंगे, तो फिर वो फीलिंग ऑफ इनएडिकेसी यानी एहसास कमतरी का शिकार हो जाएगा। जब वो अपने आप को कमतर समझेगा, दूसरों से छोटा समझेगा, दूसरों से कमतर समझेगा, यानी जब वो देखेंगे कि हमसे ये ये उम्मीद की जा रही है और मैं इन उम्मीदों को पूरा नहीं कर पा रहा हूँ, मैं इन उम्मीदों पर पूरा खरा नहीं उतर पा रहा हूँ, तो वो अपने आप को दूसरों से कमतर समझेगा। तो अगर हमको Child Development और चाइल्ड साइकोलॉजी मालूम होगी तो हम बच्चों से उसी चीज़ की उम्मीद कर सकेंगे जो कि उसकी उम्र के लिहाज से सही हो। और अगर हम बच्चे से बहुत ज़्यादा उम्मीद लगाएंगे तो फिर वो अपनी जितनी सलाहियतें हैं, उसमें जितनी भी कैपेबिलिटीज़ एबिलिटीज़ है, तो वो उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। यानी हम बच्चे से बहुत कम उम्मीद कर रहे हैं तो फिर वो अपनी जितनी भी उसके पास में एबिलिटीज़ है उसका इस्तेमाल नहीं करेगा, या ये कि वो हो सकता है कि इसका इस्तेमाल नहीं सीख पाए, अपने जितना फुल पोटेंशियल है या जितनी भी स्किल्स है उसके पास में, तो उसको वो इस्तेमाल करना नहीं सीख पाएगा। तो इसीलिए टीचर और पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि वो Child Pedagogy या बच्चों की नफ्सियात है, साइकोलॉजी है या उनका ग्रोथ और Development है, तो वो उसको अच्छे से समझे। नेक्स्ट पॉइंट है कि क्या ग्रोथ और Development दोनों एक ही चीज़ है या उन दोनों में कोई फ़र्क भी है। अगर हम हमारी डे टू डे लाइफ की जो ज़बान है या हमारी जो लैंग्वेज है तो उसमें हम देखें तो ग्रोथ और Development को हम बिल्कुल ही सिनोनिम्स की तरह यूज़ करते हैं, हम बिल्कुल उनको इंटरचेंजेबल यूज़ करते हैं। यानी हम ये समझते हैं कि ग्रोथ और Development बिल्कुल एक जैसी ही दो वर्ड है, दोनों एक ही तरह के वर्ड है, दोनों की मीनिंग सेम होती है। लेकिन अगर हम चाइल्ड साइकोलॉजी या Child Pedagogy के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो इन दोनों वर्ड्स के बीच में फ़र्क होता है। ग्रोथ कहते हैं कि हमारे जो बॉडी में आने वाले जितने भी चेंजेस हैं और हमारी जो बॉडी के जो बढ़ोतरी है या फिजिकल चेंजेस जितनी भी होते हैं तो उसका ताल्लुक ग्रोथ से होता है। यानी हमारी बॉडी में आने वाले चेंजेस को हम ग्रोथ कहेंगे। हमारी बॉडी का जो साइज़ है, शेप है, अगर वो बढ़ रहा है तो उसको हम ग्रोथ कहेंगे। जबकि ह्यूमन Development जो है तो हम उसमें हमारे बॉडी का जो बढ़ोतरी या इंक्रीज शामिल तो है ही, साथ ही साथ जो Development के अंदर हमारी साइको सोशल Development को भी शामिल किया जाता है। यानी हमारा माइंड अभी कैसे ग्रो कर रहा है या हमारी जो सोशल स्किल है तो वो कैसे डेवलप हो रही है, तो ये भी Development के अंदर शामिल है। तो अगर ऐसा देखा जाए तो जो ग्रोथ है तो वो Development का एक हिस्सा है, लेकिन Development में और दूसरी चीज़ें भी आती है, ग्रोथ के अलावा और दूसरी चीज़ें भी उसमें इंक्लूड होती हैं।
तो ग्रोथ का ताल्लुक हमारी बॉडीली चेंजेस से है और development का जो ताल्लुक है तो हमारी बॉडीली चेंजेस के अलावा और भी दूसरे चेंजेस से होता है। यहाँ पर मैंने एक चार्ट के ज़रिए बताया है कि कैसे development और growth के बीच में एक ताल्लुक का रिलेशन है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो development है तो एक बड़े से दायरे के ज़रिए, एक सर्कल के ज़रिए बताया गया है और उसके अंदर growth है, यानी development के अंदर development का एक हिस्सा growth होता है। तो अभी हमने समझा कि development का एक हिस्सा growth होता है और मैंने जैसे वीडियो के शुरू में ही बताया था कि इस वीडियो में हम सिर्फ growth को देखेंगे, growth को समझेंगे और उसके जितने भी स्टेजेस होते हैं तो उसको डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो growth कहते किसे है? growth हमारे बॉडी की साइज़ और शेप की जो बढ़ोतरी होती है, हमारे सेल्स की मल्टीप्लिकेशन की वजह से जो फर्टिलाइजेशन से फिजिकल मैच्योरिटी तक होती है तो उसको हम growth कहते हैं। तो अगर हम देखें इसके डेफिनेशन के ज़रिए तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारे बॉडी में आने वाले जितने चेंजेस हैं, हमारी बॉडी के जो शेप के जो इंक्रीजमेंट है या हमारी बॉडी के बदलने को हम growth कहेंगे। लेकिन उसका रीज़न ये होना चाहिए कि हमारे जो सेल्स है तो वो मल्टीप्लाई हो। जब हमारे सेल्स मल्टीप्लाई होंगे और उसके वजह से हमारे बॉडी के जो चेंजेस होंगे तो उसको हम growth कह सकते हैं। यानी अगर जैसे सूजन आ गई तो उसको हम growth में नहीं शामिल कर सकते। और दूसरी बात यह है कि growth का एक टाइम फिक्स है कि growth फर्टिलाइजेशन से फिजिकल मैच्योरिटी तक की ही होती है, यानी इसके अलावा अगर कुछ हो रहा है तो वो growth में शामिल नहीं होगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि हम ह्यूमन growth को सेंटीमीटर्स और किलो में नाप सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। यानी अगर कोई बच्चा उसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं, उसमें ग्रो हो रहा है तो हम उसको नाप सकते हैं, हम उसको सेंटीमीटर्स में देख सकते हैं। अगर उसकी हाइट बढ़ रही है तो हम उसको सेंटीमीटर या फीट के ज़रिए नाप सकते हैं। अगर उसका वज़न बढ़ रहा है तो हम उसको किलो के ज़रिए या पाउंड में किसी तरह और भी दूसरे तरीके से उसको हम नाप सकते हैं। तो ह्यूमन growth को हम नाप सकते हैं, उसको मेजर कर सकते हैं। तो ये भी एक growth के एक इंपॉर्टेंट फीचर होता है। अब हम देखेंगे कि growth के कितने स्टेजेस होते हैं, कितने स्टेप्स होते हैं। तो जितने भी एक्सपर्ट्स हैं तो उन्होंने growth के अलग-अलग स्टेप्स बताए हैं, अलग-अलग स्टेजेस बताए हैं। लेकिन हम सिर्फ जो सबसे दो इंपॉर्टेंट स्टेजेस होते हैं तो उन्हीं को देखेंगे, उन्हीं को समझेंगे। तो दो इंपॉर्टेंट स्टेजेस होते हैं growth के, एक होता है प्री नेटल और पोस्ट नेटल। और इन दो स्टेजेस के सब स्टेजेस हैं, यानी इन दो स्टेजेस की भी अलग-अलग छोटे-छोटे स्टेजेस आते हैं। उन इन दो स्टेजेस को भी अलग-अलग छोटे-छोटे स्टेजेस में बांटा गया है, तो हम उन सभी को एक-एक करके देखेंगे। तो जो सबसे पहला जो स्टेज आता है वो है प्री नेटल पीरियड, यानी बच्चे की पैदाइश से पहले का पीरियड। तो ये जो पीरियड होता है तो वो नौ महीने से चालीस हफ्तों पर मुश्तमिल होता है, यानी नौ महीने से नौ महीने तक के चलता हो।
और ये एग के फर्टिलाइजेशन से शुरू होता है, फिर जो फर्टिलाइज एग हो, होता है तो वो एम्ब्रियो में चेंज होता है और फिर फीटस में चेंज हो जाता है। तो इस तरह अगर प्री नेटल पीरियड को देखें तो ये तीन स्टेजेस में होता है। और जो प्री नेटल पीरियड है तो उसको भी हम तीन स्टेजेस में इस तरीके से बांट सकते हैं। तो पहला जो होगा कि वो वो है फर्टिलाइज ओवम। तो फर्टिलाइज ओवम का मतलब ये है कि इस जो पीरियड है या इस स्टेज में इंसान एक होमोजेनस मास होता है और ये दो हफ्ते का होता है। यानी इसमें इंसान ऐसा होता है कि जिसको हम बोल सकते हैं खून का लोथड़ा होता है। इसमें हम ये नहीं देख सकते हैं कि ये जो होमोजेनस मास है तो इसमें कौन सी चीज़ क्या है, इंसान के जो बॉडी पार्ट है तो वो हम उसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। तो इसमें सिर्फ ये पीरियड में, ये स्टेज में इंसान एक फर्टिलाइज ओवम के जो पीरियड है तो उसमें इंसान एक होमोजेनस मास होता है। इसके बाद में इंसान एम्ब्रियो में चेंज होता है। एम्ब्रियो जो है तो वो दो हफ्ते से आठ हफ्ते के दरमियान का एक स्टेज है। इसमें हम इंसान के जितने अलग अलग बॉडी पार्ट्स है, जैसे सर है, हाथ है, पैर है, तो उसका जो डिफ्रेंसिएशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। यानी इसके अंदर हम देख सकते हैं, पता कर सकते हैं कि ये चीज़ इंसान का सर है, ये हाथ है, ये पैर है। और इस स्टेज में जो ग्रोथ रेट है तो वो थोड़ी सुस्त होती है, स्लो होती है। तो इस स्टेज में जो ह्यूमन ग्रोथ होती है वो बहुत ही सुस्त और स्लो होती है और इसमें धीरे धीरे इंसान के जो अलग अलग बॉडी पार्ट है तो वो अलग अलग होना शुरू होते हैं और इसके ज़रिए हम देख सकते हैं कि इंसान के अलग अलग बॉडी पार्ट कैसे कैसे डेवलप हो रहे हैं। और जब आठ हफ्ते का ये जो सिलसिला है ये कंप्लीट हो जाता है तो इंसान एक जो इंसान का बच्चा है तो वो पूरी एक इंसानी शक्ल इख्तियार कर लेता है। यानी इसके अंदर हम देख सकते हैं कि जो एम्ब्रियो है तो वो एक इंसान की शक्ल के दिखाई देने लगता है। और उसके बाद जो नेक्स्ट पीरियड आता है वो है फीटस का। तो ये जो फीटस का स्टेज है तो ये दो से दस लूनर मंथ तक चलता है। लूनर मंथ यानी चांद के महीने। तो ये उनतीस से तीस दिन का एक महीना होता है और ये ये जो पीरियड है फीटस का जो पीरियड है तो वो दो से दस लूनर मंथ तक चल सकता है। और इस स्टेज में बच्चे की जो लंबाई होती है और उसका जो वज़न है तो बहुत ही तेज़ी से ग्रो होता है। तो ये तीन पीरियड है जो कि प्री नेटल पीरियड में आते हैं। और इसके बाद में जो पीरियड आता है वो है डिलीवरी का। तो डिलीवरी अगरचे एक कोई पीरियड नहीं है, ये सिर्फ कुछ घंटे का एक मरहला होता है इंसान की ज़िंदगी का, एक स्टेज होता है, एक स्टेप होता है, लेकिन ये भी इंसान की ज़िंदगी का बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन होती है, बहुत ही क्रिटिकल आवर्स में ये शुमार किए जाते हैं। अगर इंसान की डिलीवरी में ह्यूमन जो इंसान का जो बच्चा है अगर उसकी डिलीवरी में कुछ भी गड़बड़ हो जाए तो उसका असर उसकी पूरी ज़िंदगी पर पड़ता है। और अगरचे आज टेक, न्यू टेक्नोलॉजी के ज़रिए ये जो स्टेज है, ये जो स्टेप है या ये जो मरहला है तो इंसान की ज़िंदगी में बहुत ईजी हो गया है, लेकिन फिर भी उसकी जो इम्पोर्टेंस है तो वो कम नहीं हुई है।
इसके बाद में पोस्ट नेटल पीरियड आता है, यानी बच्चे की पैदाइश के बाद का पीरियड। और ये जो पीरियड है तो वो इंसान की पैदाइश से तो मैच्योरिटी तक के फैला हुआ है और इसे भी हम कई अलग अलग सब स्टेजेस में बांट सकते हैं। तो पोस्ट नेटल यानी बच्चे की पैदाइश के बाद का जो सबसे पहला स्टेज आता है वो है इन्फेंसी। तो इन्फेंसी के जो स्टेज है तो वो इंसान की ज़िंदगी के पहले दूसरे साल को कहते हैं। और इस स्टेज में बच्चे के जो जिस्म है, बच्चे की जो बॉडी है तो उसके शेप, उसकी जो बनावट है और उसकी जो लेंथ है, लंबाई है, तो उसमें बहुत ही जल्दी जल्दी और बहुत ही तेज़ी से तब्दीलियाँ, चेंजेस आते हैं। और इंसान का जो न्यूरोमस्कुलर सिस्टम है तो वो भी बहुत ही डेवलप होता रहता है। और इंसान के जो लंबर है और कर्विकल कर्वेचर है तो उसको भी दिखने लगते हैं। यानी इंसान की जो रीढ़ की हड्डी है तो ख़ासतौर से उसके सर के पास का जो हिस्सा है, पीठ के पास का, कमर के पास का जो हिस्सा है तो वो भी दिखने लगता है और उसके अंदर भी मजबूती आती है। और उसके वजह से फिर बच्चा अपने सर को कंट्रोल करना सीखता है, बच्चा अपने सर को सीधा करने लगता है, बच्चे के जो सर के अंदर भी फिर वो मजबूती आ जाती है और उस रीढ़ की हड्डी सही होने की वजह से फिर इंसान का जो बच्चा है तो बैठने भी लगता है, चलने भी लगता है, चलने की कोशिश करने लगता है। तो इन्फेंसी के जो पीरियड है तो उसके अंदर इंसान के जो बॉडी है तो उसमें बहुत तेज़ी से चेंजेस आते हैं और बच्चा बहुत मजबूत होने लगता है। इसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेज आता है वो है चाइल्डहुड का। और अगर चाइल्डहुड का जो पीरियड है तो उस ये बच्चे के पहले बर्थडे से या सेकंड बर्थडे से एडोलसेंस शुरू रहता है। तो इस स्टेज को भी हम तीन सब स्टेजेस में बांट सकते हैं। और जो पहला सब स्टेज है वो है अर्ली चाइल्डहुड। और इस मरहले में या इस स्टेज में जो सबसे इम्पोर्टेंट जो बात होती है इंसान की वो होती है कि इंसान के बच्चे के जो दूध के दांत निकलना शुरू होते हैं। तो अर्ली चाइल्डहुड में सबसे पहले इंसान के जो दूध के दांत है तो वो निकलते हैं। फिर दूसरे नंबर पर आता है मिडिल चाइल्डहुड। और मिडिल चाइल्डहुड में ये जो स्टेज है तो वो सात साल से दस साल तक रहता है। और इसमें इंसान के जो दूध के दांत हैं वो गिरते हैं और जो नए दांत हैं, परमानेंट दांत है तो वो आने लगते हैं। तो पूरे दांत नहीं आते लेकिन स्टार्ट हो जाता है इसका शुरू। और तीसरे नंबर पर आता है लेट चाइल्डहुड। तो ये जो स्टेज है तो वो प्री प्यूबर्टिकल पीरियड है, यानी इंसान के बालिग होने से, इंसान के एडल्ट होने से शुरू होता है ये और इसके एडल्ट होने तक के शुरू रहता है, यानी प्यूबर्टल पीरियड तक के शुरू रहता है। और ये जो स्टेज है यानी चाइल्डहुड का जो स्टेज है तो इसमें इंसान जो भी सीखता है तो बहुत ही स्टेडी होता है, यानी पायदार होता है। उसके अंदर हमेशा जो भी चीज़ें सीखेगा तो वो बहुत सोच समझ कर सीखता है और जो कुछ सीखेगा तो वो ज़िंदगी भर उसके साथ में रहता है। और इंसान के जो न्यूरोमस्कुलर सिस्टम है तो वो भी बहुत ज़्यादा डेवलप होता है। इंसान का जो जिस्म है, बॉडी है तो वो भी बहुत मजबूत होने लगती है और इंसान की जो जिस्म में मजबूती आ जाती है। तो ये स्टेज भी इंसान की ज़िंदगी का बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट स्टेज है। इसमें इंसान साइकोलॉजिकली भी और फिज़िकली दोनों तरह से बहुत हद तक के डेवलप होता है। नेक्स्ट जो पीरियड है तो वो है एडोलसेंस का। और एडोलसेंस के जो पीरियड है तो उसमें इंसान के जो जिस्म में, इंसान की बॉडी में हार्मोनल चेंजेस आते हैं और इसके वजह से बच्चों पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है और हार्मोनल चेंजेस की वजह से ही इंसान अपनी सेक्सुअल मैच्योरिटी को पहुंचता है। इसी स्टेज के अंदर इंसान के जो बच्चा है तो उसके ऊपर उसकी जवानी की जो जितनी भी साइंस है, सिम्टम्स है तो वो दिखने लगते हैं। और लड़कों में ये 12 साल से 15 साल की उम्र में दिखने लगते हैं और जबकि लड़कियों में 10 साल की उम्र से ही ये सब आने लगते हैं। और ये जितने भी यानी जो प्यूबर्टल्स जो साइंस है तो वो सभी बच्चों में एक जैसे नहीं होते। उसकी जो इंटेंसिटी है, उसकी जो शिद्दत है तो कुछ बच्चों में बहुत ज़्यादा होती है, कुछ बच्चों में कम होती है। और इसी स्टेज में इंसान के जो प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक है और सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक है तो उसके अंदर हमको एक नुमाया फ़र्क, एक ऑब्वियस डिफ्रेंसिएशन दिखने लगता है। प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक इंसान की वो खूबी होती है जो कि उसके साथ में बचपन से ही होती है और जिसके ज़रिए हम डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं कि बच्चे के जेंडर क्या है, यानी कौन सा बच्चा मेल है, कौन सा फीमेल है। जैसे लड़के में पेनिस और टेस्टिकल्स होते हैं और लड़कियों में वजाइना और ओवरी होती है। तो इसके ज़रिए हम बच्चे के जेंडर को डिफाइन कर सकते हैं, बता सकते हैं यार, और ये बच्चों के साथ में बचपन से ही होते हैं। जबकि जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक होती है तो वो प्यूबर्टल जो पीरियड है तो उसके बाद में बच्चों पर आते हैं। जैसे लड़कियों के ब्रेस्ट का और जो आर्मपिट और दूसरी जगहों पर बच्चों के बालों का उगना है, लड़कों के चेहरों पर दाढ़ी का आना, लड़कों के कंधों का चौड़ा हो जाना, तो इस तरह ये सब कि बच्चों के बॉडी में जो जितने भी चेंजेस आते हैं उनके प्यूबर्टल पीरियड के बाद में, तो इसको हम सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक कहते हैं। तो एडोलसेंस के अंदर ही बच्चों के ऊपर जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक है तो वो दिखने लगते हैं। और इस पीरियड में ख़ास तौर से बच्चों में जो फैट, मसल और बोन का जो रेशियो है तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बच्चों के अंदर मसल ग्रोथ होते हैं, बच्चों की हड्डियाँ मजबूत होती है, फैट भी आ जाता है और इसके वजह से बच्चों की जो बॉडी है तो वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत होती है। और नेक्स्ट जो स्टेज है वो है मैच्योरिटी का और एडल्टहुड का। तो इस पीरियड में जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स है तो वो पिट्यूटरी हार्मोन्स की रहनुमाई में बच्चों को जवानी या एडल्टहुड के लिए तैयार करते हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो होते हैं तो वो बच्चों के यानी हमारी ह्यूमन बॉडी में हार्मोन्स और दूसरी चीज़ों को सीक्रेट करते हैं, डालते रहते हैं। और जो पिट्यूटरी हार्मोन्स होते हैं तो वो एंडोक्राइन ग्लैंड्स को कंट्रोल करते हैं और ये पी साइज एक बॉडी होती है जो कि हमारे ब्रेन के बेस के साथ में अटैच होती है। तो इन दोनों बॉडी पार्ट का हमारी एडोलसेंस में बहुत ज़्यादा हिस्सा होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है और इसके ज़रिए ही हमारी जो बॉडी है तो वो सेक्सुअल मैच्योरिटी को पहुंचती है।
और मैच्योरिटी और एडल्टहुड जो है तो इसकी सबसे बड़ी निशानी, सबसे जो पहली निशानी होती है कि बच्चों की जो हाइट का ग्रोथ है तो वो रुक जाता है, यानी इसके बाद में इस स्टेज पे पहुंचने के बाद में बच्चों की हाइट बढ़ना रुक जाती है। और इससे पहले के जो स्टेज है यानी मैच्योरिटी से पहले के जो स्टेज है एडोलसेंस, तो इसमें बच्चे के अंदर रिप्रोडक्टिव जो मैच्योरिटी है तो उसकी शुरुआत होती है, लेकिन वो उसकी मैच्योरिटी तक की नहीं पहुंचता है। लेकिन एडल्टहुड या मैच्योरिटी में बच्चा अपनी सेक्सुअल मैच्योरिटी को पहुंच जाता है, यानी बच्चा इस काबिल हो जाता है कि वो अपना खुद के बच्चे पैदा कर सके। तो यानी एक लड़का मर्द बन जाता है और एक लड़की औरत बन जाती है, और इसी उम्र में इंसान बच्चा पैदा करने लायक होता है। और उसकी जो एबिलिटी है, उसकी जो सलाहियत है या उसकी जो स्किल है तो वो 40 से 45 साल की उम्र तक के उसके अंदर बाकी रहती है। तो इस तरह अगर हम ये देखें तो इंसान की बॉडी में इतने चेंजेस आते हैं और इसके बाद में देखा जाए तो फिर मैच्योरिटी और एडल्टहुड के बाद में इंसान की जो बॉडी है तो वो एक ठहराव आ जाता है और उसके अंदर फिर development नहीं होते। तो आज की जो वीडियो है तो इसमें हमने देखा कि Child Development और Pedagogy क्या होती है, टीचर्स और पेरेंट्स को इसको सीखना या इसका जानना ज़रूरी क्यों है, Child Development और Growth के अंदर डिफरेंस क्या होता है, इन दोनों के बीच में फ़र्क क्या है। फिर हमने ये देखा कि जो इंसानी ग्रोथ है तो उसके कितने स्टेजेस होते हैं और उन स्टेजेस के सब स्टेजेस कौन-कौन से हैं। अब अगली जो वीडियो है तो उसके अंदर हम development के बारे में देखेंगे, development को सीखने की, समझने की कोशिश करेंगे। तो एक बार मैं फिर से आप लोगों को याद दिला देता हूँ कि मेरा जो Telegram चैनल है तो उसके ऊपर मैं इस वीडियो का जितने उर्दू नोट्स हैं या और इंग्लिश नोट्स है तो दोनों को ही मैं शेयर करूँगा। आप लोग मेरे चैनल के ऊपर सब्सक्राइब भी कीजिए और मेरा जो Telegram चैनल है तो उससे भी ज्वाइन होइए। और अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in my next video.